नमस्कार प्रिय दर्शकों, आज हम इस वीडियो में 2023 के जून के महीने में कर्क राशि को क्या राशिफल मिलेगा इसके बारे में जानेंगे। सामान्य ज्ञान। कर्क एक जल तत्व की राशि है और स्वभाव से स्त्री है। इस राशि के तहत जन्मे लोगों का दिमाग बहुत तेज होता है। ये लोग घूमने फिरने के शौकीन होते हैं और सही फैसले लेने में सक्षम होते हैं। साथ ही मुश्किल कामों को भी आसानी से कर लेते हैं। ज़्यादातर ये लोग रचनात्मक के क्षेत्र में कुछ नया करने के बारे में सोचते रहते हैं। इस राशि के लोगों को अपनी क्षमताओं और कौशलों का विकास करने में माहिर होते हैं। इस महीने के दौरान कर्क राशि के जातकों को करियर, स्वास्थ्य और धन आदि से जुड़े मामलों में औसत परिणाम मिलने वाले हैं। इस राशि के जातकों की नई नौकरी में बदलाव की संभावना है, क्योंकि आपकी चंद्र राशि के दसवें घर में बृहस्पति गोचर कर रहे हैं। ऐसे में इस दौरान आपको नौकरी में दबाव का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए करियर में सावधानी से आगे बढ़े। दसवें भाव में बृहस्पति की मौजूदगी आपको नौकरी में परिवर्तन और बेहतर नौकरी के अवसर ढूँढने के लिए प्रेरित करेगी। इस महीने के दौरान काम करने के तरीके में बदलाव देखने को मिल सकता है। साथ ही करियर में आपको चुनौतियों से भरे दो चार होने पड़ सकता है। यात्रा के दौरान लापरवाही की वजह से आपको धन हानि हो सकती है। सातवें भाव के स्वामी के रूप में शनि आपके आठवें भाव में विराजमान होंगे, जो आपके रिश्तों में समस्या उत्पन्न करेंगे। जो जातक व्यापार करते हैं, उन्हें शनि ग्रह की वजह से पार्टनरशिप में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। केतु आपके चौथे घर में स्थित होंगे, जो आपके परिवार में विवाद और समस्या का कारण बन सकते हैं। इसके परिणाम स्वरूप आपकी परिवार में खुशियां आपके परिवार से गायब हो सकती है। इस महीने के दौरान जातक को अपने सेहत का खास ख्याल रखना होगा, विशेष रूप से दांतों और आंखों को लेकर। स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए ध्यान दें। जून का महीना आपके लिए विभिन्न पहलू से कैसा रहेगा, यह जानने के लिए यह वीडियो विस्तार से सुने। कार्य क्षेत्र। कर्क राशि के जातकों को इस महीने के दौरान कार्य क्षेत्र में दबाव और चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि बृहस्पति आपकी चंद्र राशि से दसवें भाव में स्थित है। आठवें भाव के स्वामी के रूप में शनि आपके आठवें भाव में बैठे हैं, इसलिए यह समय उन लोगों के लिए अनुकूल नहीं होगा जो उच्च पद की चाह रखते हैं। ऐसी संभावना है कि कुछ लोग तरक्की के लिए नौकरी में बदलाव कर सकते हैं, जबकि कुछ लोग इस दौरान अपनी नौकरी खो सकते हैं। आपके दसवें भाव के स्वामी मंगल आपके पहले भाव में कमजोर स्थिति में मौजूद होंगे, जो नौकरी में परिवर्तन या काम में मेहनत के बावजूद।
सराहना न मिलने की स्थिति की तरफ संकेत कर रहे हैं। जो लोग इस महीने पदोन्नति या अन्य लाभ मिलने की उम्मीद कर रहे हैं तो ये माह आपको निराश कर सकता है। जिन जातकों का अपना व्यापार है उनके लिए यह महीना लाभ कमाने की दृष्टि से ज़्यादा अच्छा नहीं रहने की अनुमान लगाया जा सकता है। साथ ही आपको प्रतिद्वंदियों से कड़ी टक्कर मिलने की आशंका है। ऐसे में संभव है कि व्यापार की योजनाओं में बदलाव करने से आपके लिए मददगार साबित न हो और आपको वैसे परिणाम न मिले जो कि आपने उम्मीद की हो। आपके लिए जरूरी होगा कि आप नौकरी में टिके रहे जिससे आपको सकारात्मक परिणाम प्राप्त हो सके। साथ ही इस राशि के जातकों को सलाह दी जाती है कि किसी नए क्षेत्र में व्यापार करने से बचे, अन्यथा नुकसान उठाना पड़ सकता है। आर्थिक स्थिति। कर्क राशि के जातकों का आर्थिक जीवन चुनौतियों से भरा रह सकता है, क्योंकि शनि आपके आठवें भाव और बृहस्पति तथा राहु आपके दसवें भाव में अशुभ स्थिति में मौजूद है। बृहस्पति के दसवें भाव में होने से जातक को खर्चे में अचानक से बढ़ोतरी हो सकती है। साथ ही इन जातकों को पेशेवर जीवन में समस्याओं से गुजरना पड़ सकता है या फिर नौकरी में बदलाव हो सकता है, क्योंकि बृहस्पति आपके दसवें भाव में स्थित होंगे, जो आपकी आर्थिक स्थिति को प्रभावित करते हुए नजर आएंगे। जिन जातकों का अपना व्यापार है उन्हें बिजनेस में प्रतिस्पर्धाओं से कड़ी टक्कर मिल सकती है, जिसके चलते आप खुद को मुसीबतों में घिरे पाएंगे। ऐसा भी हो सकता है कि आप इस महीने के दौरान अपने व्यापार को सही ढंग से चलाने में असक्षम हो, लेकिन फिर भी आपको अच्छा मुनाफा होने की संभावना है। शनि के अष्टम भाव में बैठे होने से आपको मुनाफा कमाने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ सकती है। स्वास्थ्य। कर्क राशि के तहत जन्मे लोगों को केतु के चौथे भाव में होने के कारण कुछ बेचैनी का अनुभव हो सकता है। केतु की इस स्थिति की वजह से आपको अपने धन माता-पिता के स्वास्थ्य पर खर्च करना पड़ सकता है। शनि आपके आठवें भाव में विराजमान होंगे और इनकी दृष्टि आपके दूसरे भाव पर पड़ेगी, जिसके चलते आपको दांतों में दर्द और आंखों में जलन की समस्या हो सकती है। साथ ही पैरों में दर्द भी हो सकता है। शनि के आठवें भाव में होने के कारण आप अपने स्वास्थ्य को लेकर असुरक्षित महसूस कर सकते हैं, जो आपकी चिंता का विषय बन सकता है। प्रेम व वैवाहिक जीवन। कर्क राशि के जातकों को प्रेम और वैवाहिक जीवन में उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि शनि सातवें भाव के स्वामी के रूप में आठवें भाव में और बृहस्पति दसवें भाव में प्रतिकूल स्थिति में मौजूद है। शनि की इस स्थिति की वजह से आपका प्रेम जीवन प्रभावित हो सकता है। मंगल आपके पंचम भाव के स्वामी के रूप में वह आपके पहले भाव में स्थित होंगे, जिसके चलते रिश्ते में प्रेम की कमी दिखाई दे सकती है।
वैवाहिक जीवन में भी अशांत रहने की आशंका है। प्रेम के कारक ग्रह शुक्र आपकी चंद्र राशि के पहले भाव में विराजमान होंगे और इस वजह से आपको पार्टनर के साथ आपसी समझ और तालमेल को लेकर परेशानियों से जूझना पड़ सकता है। ऐसे में उनके साथ बहस और मतभेद हो सकता है, इसलिए रिश्ते को बनाए रखने के लिए जीवन साथी को समझने का प्रयास करें। इस राशि में शादीशुदा लोगों के लिए यह महीना शांतिपूर्ण नहीं रह सकता, क्योंकि आपके पहले भाव में शुक्र स्थित होंगे। इस वजह से आपका पार्टनर के साथ भावनात्मक मतभेद हो सकता है और इन लोगों का प्रेम जीवन उतार चढ़ाव से भरा रह सकता है। पारिवारिक जीवन, कर्क राशि के तहत जन्मे लोगों को पारिवारिक जीवन में समस्याओं से गुजरना पड़ सकता है, क्योंकि इस महीने के दौरान शनि आपके आठवें भाव में प्रतिकूल स्थिति में विराजमान है। शनिदेव की अशुभ स्थिति की वजह से घर परिवार में बहस और मतभेद हो सकता है। साथ ही इस माह के दौरान परिवार के सदस्यों में आपसी समझ और तालमेल की भी कमी देखने को मिल सकती है, जो घर का माहौल खुशहाल बनाए रखने के लिए बेहद जरूरी होता है। चंद्र राशि से केतु के आपके चौथे भाव में स्थित होने के कारण परिवार में सुख शांति में कमी दिखाई देने की संकेत हो रहे हैं। बृहस्पति के दसवें भाव में होने से परिवार के सदस्यों के बीच अहम और असुरक्षित की समस्या पैदा हो सकती है। साथ ही जातकों की परिवारजनों के साथ बहस हो सकती है। उपाय के तौर पर प्रतिदिन 20 बार ओम सोमाय नमः का जाप करें। सोमवार के दिन चंद्रमा के लिए हवन या यज्ञ करें। सोमवार के दिन उपवास करें।